Everyone welcome back to Unstoppable guys ये काफ़ी शानदार गाइडलाइन आया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। और कितना ऑथेंटिक है, कितना सही है, इसके ऊपर पहले एक बार बातचीत कर लेते हैं ताकि मज़ा आएगा जानने में। देखो ये न्यूज़पेपर का एक कटिंग है, लेकिन ये बता पाना बहुत मुश्किल है कि कौन से न्यूज़पेपर का कटिंग है कटिंग है। लेकिन इस तरीके से देख करके लग रहा है कि दो ही न्यूज़पेपर हो सकता है। नाम मैं नहीं ले पाऊँगा, यहाँ पे अगर कोई नाम रहता तो मैं बताता, बट ये देखो नई दिल्ली नई दिल्ली वाला में ये छपा हुआ है, तो इसका अंदाज़ा आप लगा सकते हो क्या तो ये दैनिक जागरण में होगा या हिंदुस्तान में होगा, ये दोनों में से किसी एक में होना चाहिए। ये देखो क्या इन्फॉर्मेशन है, तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन ये है, इन्फॉर्मेशन क्या है, तो इन्फॉर्मेशन ये है कि 16 वर्ष से कम आयु के जो भी बच्चे हैं, ठीक है ना, जो 16 वर्ष से कम आयु के जो भी बच्चे हैं, 16 वर्ष से कम आयु के छात्रों को नहीं पढ़ा सकते कोचिंग संस्थानें। आपको पता है कि जो भी बड़ी-बड़ी संस्थानें हैं लाइक दैट यूपीएससी का, ये सारी संस्थानें क्या कहते हैं, कहते हैं भैया तुम इंटर के बाद आ जाओ, इंटर के बाद आ जाओ, मैट्रिक के बाद आ जाओ। और उसके बाद क्या होता है कि उनका, उनके साथ शोषण हो जाता है। उसके बाद आप ऐसे भी जा, समझ सकते हो कि और भी बहुत सारी संस्थानें हैं जहाँ पे क्या होगा कि आप एडमिशन ले लेते हो और आप जब वहाँ पढ़, वहाँ पे अच्छा अगर क्लासेस नहीं मिल रहा है या आपको अच्छा नहीं लग रहा है और आपको समझ में नहीं आ रहा है उसकी कुछ चीज़ें, और आप कहते हो कि सर मेरा पैसा रिटर्न कर दो, तो वो कहते हैं कि नहीं नहीं अब तो पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है ना। अब ये दो चीज़ें हो गई। एक तो आप एडमिशन लेते हो तो आपको कहा जाता है कि पूरा कोर्स करो, भले आपको समझ में आए या ना आए, भले वो कोचिंग वाला कुछ भी आपको दे रहा हो, घटिया से घटिया study material दे रहा हो या कुछ भी दे रहा हो, या उसकी बातें आपको समझ में नहीं आ रही है, आप छोड़ रहे हैं तो आपका पैसा डूब जाता है। तो अब ऐसी मजबूरी नहीं है, आप पैसा ले पाओगे, ठीक है। दूसरी बात यह है कि जो भी एजुकेटर्स होते हैं, तो एजुकेटर्स में जो ट्यूटर है, तो कहा जाता है कि हाँ भाई कोई भी व्यक्ति आपको पढ़ा रहा है, मैट्रिक का हो, इंटर का हो, कोई भी हो, बस चल रहा है। लेकिन इस बार आयोग ने कह दिया कि देखो कम से कम आपका स्नातक होना जरूरी है, ग्रेजुएट हो रहोगे तभी जाकर के आप शिक्षक बन सकते हो या आप किसी को पढ़ा सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो छात्रों के आत्महत्या की बढ़ती घटनाएँ, आग लगाने की घटनाएँ, कोचिंग सेंटरों में सुविधाओं का अभाव और उनके पढ़ाने के तौर तरीकों के बारे में शिकायत मिलने के बाद सरकार ने इसकी घोषणा की है, ठीक है ना। अब बच्चे शिकायत क्यों नहीं करेंगे? आप इतनी बड़ी-बड़ी संस्थानें खोल लोगे, कोई किसी तरीके का कोई सुविधा नहीं दोगे, तो ये तो होना ही था। हालाँकि सरकार ने देर से ही सही लेकिन बहुत अच्छा स्टेप उठाया और इसके लिए एक कानून भी बनना चाहिए जो कि बहुत जरूरी है। ये भी कहा गया है कि अगर बच्चा छोड़ता है तो 10 दिन के भीतर में, अगर किसी कोचिंग संस्थान में आपने एडमिशन लिया है तो 10 दिन के भीतर में आपका फी जो है वापस करना पड़ेगा। इतना ही नहीं, अगर आप किसी हॉस्टल में रह रहे हो तो उस हॉस्टल वाले को भी फीस वगैरह वापस करनी पड़ेगी। तो ये सारी बातें कही गई है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि हाँ कोई भी कोचिंग वाला ये कहता कि देखो ये मेरे यहाँ से व्यक्ति आईएएस बना है, ये मेरे यहाँ से आईपीएस बना है, ये बच्चा मेरा है, मेरे यहाँ से आईआईटी जेईई पास किया है, ये मेरे यहाँ से बच्चा डॉक्टर का एग्जाम पास किया है, ये, ये बच्चा हमारे यहाँ का है, ठीक है ना, ये बच्चा हमारे यहाँ का है। जबकि आपको पता है कि ऐसा होता नहीं है, समझ रहे हो ना।
तो जो भी संस्थानें ऐसा करेंगी उसके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। उसके बाद ये है कि कोई भी संस्थान आपके रिजल्ट की या आपके बहुत अच्छे नंबर आने की गारंटी नहीं दे सकता। अगर देता है तो भी कार्रवाई की जा सकती है उसको, उसके ऊपर, ठीक है ना। इसके बाद देखो यहाँ पे मैं पढ़ के बताता हूँ। इसके अलावा ना ही ना ही वे अच्छी रैंक या अच्छे अंकों की गारंटी दे सकते हैं और ना ही उन्हें गुमराह करने वाले वादे कर सकते हैं। क्या होता है कि आप एडमिशन कराने जाते हो तो आपको आपको गुमराह करते हैं कि हाँ मेरे यहाँ से पढ़ लो, मैं आपको ये दे दूंगा, वो दे दूंगा, आपको ये सुविधाएं मिलेगी, वो सुविधाएं मिलेगी, और वही वाली बात हो जाती है, सुविधा वगैरह कुछ मिलता नहीं है। तो ये बहुत बढ़िया स्टेप है, ये बहुत बढ़िया स्टेप है और केंद्र सरकार ने ये दिशा निर्देश जारी किया है, ठीक है ना। अच्छे रैंक और अंकों की गारंटी नहीं दे सकते और इस तरीके से गुमराह नहीं किया जा सकता, ठीक है। अब ये वाला हम पीडीएफ पे आते हैं, ठीक है ना। और इसका credit मैं एक व्यक्ति को देना चाहूँगा और वो मेरे गुरुजी भी हैं और उनके मैंने इंस्टा के पोस्ट से इसका स्क्रीनशॉट लिया है और वो है Ravi Agrahari sir, doctor Ravi Agrahari sir का इंस्टा से मैंने लिया हूँ। तो ये credit doctor Ravi Agrahari sir को जाता है, ठीक है ना। अब उन्होंने डाला था, मैंने वहां से ये स्क्रीनशॉट लिया है, लगाया हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो कोचिंग सेंटर्स के लिए नई guidelines, क्या क्या गाइडलाइन है वो देखो। उन्होंने उस न्यूज़पेपर में से यहाँ पे कुछ समरी डाल दिया है, तो ये देखते हैं। जो भी ट्यूटर्स ग्रेजुएट से कम योग्यता वाले नहीं होने चाहिए, यानी कि जो भी ट्यूटर हैं, यानी कि जो भी पढ़ाने वाले एजुकेटर हैं, वो ग्रेजुएट से कम नहीं होने चाहिए। अच्छे नंबर और रैंक की गारंटी नहीं दे सकते, अगर देते हैं तो आपके ऊपर कार्रवाई होगी। सोलह वर्ष से कम उम्र के स्टूडेंट का एनरोलमेंट नहीं कर सकते हैं, देखो नहीं कर सकते हैं। अगर सोलह वर्ष से कम कम उम्र का बच्चा है तो आपका एनरोलमेंट आप नहीं कर सकते हो। एनरोलमेंट सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन के बाद ही किया जाएगा, जब सेकेंडरी स्कूल पास कर लेगा तभी होगा। हर कोर्स की ट्यूशन फी फिक्स होगी, ऐसा नहीं है कि आपको जब मन करेगा फ्लक्चुएट कर दोगे, नहीं, फिक्स होनी चाहिए, ठीक है। और बीच में फीस बढ़ाई भी नहीं जाएगी और साथ में आपको रसीद देना होगा, अगर आप रसीद नहीं दोगे तो भी कार्रवाई होगी। तय समय से पहले कोई कोर्स छोड़ने पर दस दिन, मतलब कि दस दिन में बची, तय समय से पहले कोर्स छोड़ने पर दस दिन में बची हुई फीस वापस करनी होगी। पूरा फीस की बात नहीं चल रहा है, जो भी फीस बचा हुआ है उसको वापस करना पड़ेगा। तो यही एक छोटा सा इंफॉर्मेशन है। उसके बाद ये है, मोरल क्राइम के दोषी फैकल्टी में नहीं हो, ठीक है ना। जो भी व्यक्ति जो क्राइम कर रहे हैं वैसे व्यक्ति को आप फैकल्टी के रूप में मत रखो, क्योंकि कहीं ना कहीं वो बच्चों का मोरल डाउन करेंगे और फिर कुछ गलत हो सकता है उनके साथ। इसलिए जैसे कि बहुत टीचर, बहुत एजुकेटर लोग कह देते हैं ना, यार तेरे से नहीं होगा तो छोड़ दे, तेरे से नहीं होगा, तो ये सब घटिया चीज़ है भाई। बच्चा है, पढ़ने आया है, तो उसका मोरल डाउन करने से बढ़िया है कि कह दो कि हाँ ऐसा देख लो, ये सब्जेक्ट आपका कमजोर है, यहाँ पे आपको वर्क करना पड़ेगा, ये चीज़ें में काम करनी पड़ेंगी, तभी जाके रिजल्ट आएगा। अब कोई बहुत सारे ऐसे एटीट्यूड वाले एजुकेटर हैं जो महीने के दो लाख, तीन लाख, चार लाख रुपए ले रहे हैं, वो लोग के पास जाओगे ना, करोड़ों में भी कुछ एजुकेटर पैसे लेते हैं। आप वहां पे जाओ, लाखों रुपए लगा करके आप उनका एनरोलमेंट खरीद लो, बाद में वो क्या कहेंगे, अरे तेरे से नहीं होने वाला, तू छोड़ दे भाई, तेरे को कुछ नहीं आता। अरे नहीं आता है तो भी तो आप, आपसे पढ़ने आए हैं, अगर आ रहा होता तो क्यों आते पढ़ने।
उसमें 10-20 बच्चे का नाम ले लेंगे, ये ये बहुत बढ़िया कर रहा है, वो बहुत बढ़िया कर रहा है, तुम्हें इससे सीखना चाहिए, तुम्हें उससे सीखना चाहिए। भाई ऐसे एजुकेटरों से मेरे को सच में मतलब गुस्सा आता है। मैं भी एक एजुकेटर हूँ, बट मैं एक स्टूडेंट भी हूँ, समझ रहे हो ना? तो स्टूडेंट का दुख समझना चाहिए। तो ऐसे एजुकेटर्स के साथ सच में ऐसी चीजें होनी चाहिए। अब हो या ना हो वो तो अलग की बात है, सर आपके साथ पढ़ने आए हैं, पढ़ा लो भाई, ठीक है। जो भी प्रोग्रेस वगैरह है चेक कर लो, जहाँ पे guidance चाहिए वहाँ पे गाइड कर दो ताकि बच्चा इंप्रूव कर सके, ठीक है ना। तो ये एक छोटा सा वीडियो है, I hope ये वीडियो पसंद आएँगी आप सभी को, और बहुत जल्द आप सभी दोस्तों के लिए यूजीसी नेट एंड जेआरएफ का लेक्चर वगैरह यूट्यूब के ऊपर आना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। इसके अलावा इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अच्छी लगे तो लाइक, रिव्यू एंड शेयर करना मत भूलना। Thank you so much everyone, जय हिंद, ठीक है ना। और हाँ, जिन्हें भी मेरे से बातचीत करना हो, चिट चैट करना हो, एजुकेशनल टॉक करना हो, और कुछ पूछना वगैरह हो, तो आप मेरे को इंस्टा मैसेज कर लेना, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक है। Thank you so much everyone, जय हिंद।